Hello everyone, my name is Ankit Varma और आप देख रहे हैं lecture 11 on turbo machinery इस lecture में हम axial flow turbines को पढ़ेंगे जो की है propeller और kaplan turbines उनको हम पढ़ेंगे क्या इसमें difference है जो हमने radial flow turbines पढ़ा था या pelton wheel turbine पढ़ा था हमने जो impulse turbine थी उसमें क्या differences है axial flow turbines में क्या है जो principle है वो क्या है यह सब चीज हम deal करेंगे देखो जैसे जैसे speed बढ़ती है न अभी हम आगे specific speed को पढ़ेंगे आगे जैसे जैसे specific speed बढ़ती है आप generally आप speed समझके चलें जैसे speed बढ़ती है तो जो हमारा flow है वो axial होता रहता है axial का मतलब क्या है कि जो flow जैसे की water आया जैसे की अगर हम radial flow की बात करें तो water radially आ रहा था और axially जा रहा था जैसे से speed बढ़ती है तो जो flow है जो जिस flow से या जिस speed से पानी आता है enter करता है वो भी axially enter करता है axially ही enter करता है और axially ही बहार आता है मतलब अगर मैं इसको मैं आपको diagram जो समझा देता हूँ यह casing है ठीक है यह casing है clear और यह हमारी क्या है guide veins है ऐसी ही बनाया था मैंने पिछली बार भी यहाँ पर जो है guide veins से जो पानी आ रहा है वो कैसा आ रहा है axially आ रहा है ठीक है axially आ रहा है और यह जो shaft है यह जो shaft है इसी के उपर हम क्या लगा के रखते हैं blades लगा के रखते हैं जब यह rotate करती है तो वो एक तरह से क्या बन जाता है runner की तरह काम करता है यह सब हम पढ़ेंगे अभी कि यह जो shaft है shaft को नीचे से हम enlarge करके रखते हैं उसको boss बोलते हैं hub या boss उसपे हमारी blades होती है यह veins होती है उसपे fix हो रखती है और यह पूरी shaft घूमती है तो कह सकते हैं कि water हमारा axially enter करेगा भी तक तो बस आप यह बात समझो axially enter करेगा और axially ही out होगा सबसे पहली चीज़ तो आप यह समझो clear सबसे अभी और कुछ मज समझो उसके बाद देखो जैसे मैंने बताया था अगर starting की बात करें मैंने इसको basic आपको बताया था reaction turbine का कि जो हमारा starting में अगर head की बात करें inlet की बात करें जब inlet पे turbine का कौन-कौन से head present रहते है pressure energy head और kinetic energy head हमने reaction of turbine भी पढ़ा इसमें degree of reaction भी पढ़ा और जब यह flow जब runner में जाता है तो उसका जो pressure energy है कुछ pressure energy किस में convert हो जाती है kinetic energy में convert हो जाती है ठीक है और हमने पढ़ा भी तब कि वो reaction develop होती है pressure difference के कारण तो pressure difference के कारण जो reaction इसी लिए इस type की turbine को क्या बढ़ा था हमने reaction turbine यहाँ पर जो इस type का होगा क्या अपलन जो हम axial flow turbine की बात करें यहां की जो shaft होगी वो क्या होगी vertical होगी इस बात को देखो अब note करें सारी बात लिकनी possible नहीं है shaft आपकी vertical होगी और जो shaft का lower part होगी और उसको हम थोड़ा सा बड़ा बना के रखेंगी कैसे अगर मैं इसको ऐसे बनाऊं अगर यह हमारी shaft थी ठीक है ऐसे shaft थी तो इसका जो lower portion है lower portion यह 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 इस तरह से हम बना के रखेंगे इसको हम बोलते हैं hub और इसी hub पे क्या होगी जो हमारी veins होंगी इस पर हम fix करके रखेंगे अब यहाँ पर दिखाना तो possible नहीं है और यह rotate करेगा ऐसे basic general सा idea दे रहा हूँ मैं आपको कैसे इसमें होता है और इसमें दो type के हैं propeller और kaplan turbine होता है ठीक है अब जैसे कि बाकी सब चीज तो इसमें सेम रहेगी लेकिन मलब अगर हम basic difference की बात करें अगर Francis turbine से difference करें तो वहाँ पर पानी radial ही आता था लेकिन यहाँ पर axial ही आता है और axial ही बहार जाता है ठीक है और और थोड़ा सा इसको और detail में जाते है अच्छा एक और important बात क्या है यहाँ पर number of blades क्या लगा के रखते है कम लगा के रखते है ठीक है तो जो पानी तो हमें पता है कि full बन के आ रहा है पूरा पूरा full जो यह runner पूरा एक time में full होगा ऐसा नहीं कि pelton wheel की तरह कि कुछी blades पे वो टकराएगा fully एक दम से होगा तो जो एक blade पे पहले जितना load पढ़ रहा था अभी Francis turbine में जो load पढ़ रहा था अभी के लिए क्योंकि blades में divide हो जाता है न load तो तो यहाँ पर load गया पढ़ेगा ज़्यादा पढ़ेगा यह भी important question है आ सकता है और एक और important बात जब blades कम होंगी तो frictional resistance भी कोंगी contact area कम हो जाएगा smaller contact area हो जाएगा तो frictional losses भी यहाँ पर क्या होंगे कम होंगे जो हमने Francis turbine में पढ़ा था यह important question direct ES के question समझ लो आप यह आए हैं आप देख लेना जो आप अगर lecture सुन लेंगे एक बार और direct question करने लेना देख लेना आपको direct questions आपके solve हो जाएगे अब एक और important बात है एक दिक्कत है इसमें जब जैसे speed बढ़ेगी तो u की value भी तो बढ़ेगी तो जैसे कि हमने पढ़ा था कि mixed turbines में u1 बराबर u1 जो था u2 से बढ़ा था या कह सकते हैं u1 is not equal to u2 हम यहाँ पर ऐसा arrangement करके रखेंगे हम इस तरीके से veins बनाएंगे क्योंकि जो u किस पर depend कर रहा है omega तो हमारा same है radius पर ही तो depend कर रहा था r omega से तो हम ऐसी कोशिश करेंगे कि जो radius की value होगी क्योंकि हम जो अपने मलब जो radius है center से यह जो अगर यह पूरा इसका center है और जहां से हम जहां से वो enter करता है तो वो r1 हो जाता है और जहां से वो बहार आता है वो r2 होता है हम ऐसी कोशिश करेंगे कि जो r1 बराबर क्या हो r2 हो इस type का arrangement करेंगे अभी तो मैं आपको basic बता दे रहा हूँ ठीक है तो यहां पर हम कोशिश करेंगे कि बराबर रहे ठीक है और एक और important बात जैसे मैंने आपको बता है axial flow turbines में जैसे मैंने आपको बता है कि दो type की turbines है kaplan और propeller kaplan turbine में क्या difference है मैं main point आपको बता दे रहा हूँ kaplan turbine में कि जो हमारी blades है वो blades जो होंगी वो क्या होंगी adjustable होंगी या कह सकते हैं technical बाचा में जो runner की blades है वो adjustable होंगी और वो rotate हो सकती है about जिस पे भी हमने fix करका है जैसे उसके hub पे हमने fix करके रखका है तो उसके हिसाब से वो rotate हो सकती है उससे क्या होगा जैसे कि हमें पता कि अगर blades fix रहेंगी तो water हमारा क्या करेगा with shock entry करेगा shock से entry करेगा shock से मतलब with shock shock ठीक है shock effect हो जाएगा ठीक है और उससे हमारी efficiency due हो जाएगी तो हम क्या करके रखते हैं यहां की जो kaplan की blades होंगी उसको हम इस तरही से रखते हैं कि वो adjust हो सके ठीक है और वो adjust automatically हो जाते हैं हम servo mechanism लगारा लगा के रखते हैं तो हर एक load के लिए जो हमारा flow जो भी enter करेगा वो किसा हो without shock हो clear यह बहुत important है theory type से हो रहा है लेकिन important है कभी भी आप से कोई भी question यह सब चीज पूछ सकता है यह basic सा difference मैंने आपको इसमें बता दिया knowledge बढ़ाने के लिए और भी बहुत कुछ है इसमें पढ़ने के लिए मैं थोड़ा सा अब आपको numerical point of view से चलता हूँ numerical point of view से देखो जैसे मैंने बताया इसका जो diameter होगा कैसे अगर बस मैं general point से आपको बतायता हूँ कि यह हमारा यह hub बनता है ठीक है जिसका diameter होता है db clear और यह अलब यह shaft है ना हमारी omega speed से rotate करता है और यह d naught क्या होता है outer diameter of runner d naught क्या है runner का outer diameter और db क्या है diameter of boss कैलो hub कैलो तो अगर आप से को discharge की value पुछेगा पहले तो यह बताओ जब यह axially flow करेगा axially flow करेगा किस area पे कर रहा है यह सोचो यह इसी area पे कर रहा है यह area कितना है यानि कि इस area में ही flow हो रहा है ना पानी देख लो कौन सा area है यानि कि pi by 4 d naught square minus df square यह सबसे best तरीका है समझने का इसको ठीक है बहुत ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं है खाली इसी area में flow हो रहा है इसी area में flow रहा है अगर मैं flow velocity से इसकी multiply करते तो यह q आ जाएगा ना और flow velocity का हमारे पास एक और तरीका इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं kf into under root 2gh kf को हम किस से denote करते हैं flow ratio बोलते हैं इसको flow ratio flow ratio दिया होगा head दिया होगा तो हम vf भी निकाल सकते हैं और यह भी आ जाएगा clear यह सबसे मतलब समझने के लिए सबसे best तरीका है क्योंकि इस area क्योंकि यह diagram सा हमें समझ आता है कितने area में flow हो रहा है तो यह area of flow कहते हैं क्या कहते है area of flow कई बार आपको k की value दे देगा kt से denote करते हैं और आपको direct निकाल देना है जो उसकी value दी होगी area दिया होगा सिधा diameter दिया होगा ठीक है तो वो हमने किस case में निकाला जब kt से हमने area की multiply की थी जो हमने Francis turbine को deal किया था यहाँ पर हमें इस तरह से मिकाला है और जैसे मैंने बताया यहाँ पर क्या अलग है थोड़ा था कि जो u की value है u1 बराबर क्या होता है u2 होता है पाकि सब calculations same है क्योंकि मैंने बताया r की value हम क्या रखते है यहाँ पर same रखते है क्योंकि वो जो blades है वो क्या है adjustable है पस इतना याद रखो आप clear और flow area भी flow area क्या होगा flow area जैसे हम आफ से denote करा तो यह भी क्या होगा दोनों के लिए a1 equals to क्या होगा a2 होगा क्योंकि देखो q की value क्या है a1 f1 इसको ऐसे लिख देते है af1 into vf1 बराबर af2 into vf2 और अभी मैंने बताया area दोनों का बराबर होगा area तो सेम ही रहेगा तो यहाँ से हमारा क्या आएगा vf1 बराबर vf2 clear इस funday से हमारी flow velocity भी सेम आ जाएगी और जैसे मैंने बता जो peripheral velocity होती है वो किस पर depend करती है अच्छा है यह बता हो radius पर ही तो depend करती है radius of the point from the center ठीक है वोई r omega हो जाएगा ठीक है तो यह जो है angles हम इस तरीके से बना के रखते हैं कि यह u की value क्या रहे है same रहे clear तो यह सबसे important भाती और जैसे मैंने बता है velocity of low remains constant vf1 बराबर vf2 वो भी मैंने आपको तरीका बता दिया कैसे हुआ इतना ही है इसमें कोई special अब इसमें कोई game नहीं होने वाला ठीक है आप से कुछ भी वो पूछ सकता है जो मर्जी आप उसमें बता सकते है ठीक है क्योंकि आपको basic angles बनाने आगे है और बस आपको उसमें solve करना है कोई special चीज करने की जुरत नहीं है और थोड़ा सा मैं आपको इसका differences में बता दू कि अगर Kaplan और Francis के बीच में difference कि अगर हम बात करे Francis Turbine क्या था Radially Inward कह सकते है या Mixed Flow Turbine बोल सकते हैं उसको ठीक है Kaplan Turbine क्या है Axial Flow Turbine है ठीक है Francis Turbine की जो shaft थी वो horizontal भी हो सकती थी vertical भी हो सकती थी लेकिन Kaplan की कह सिर्फ vertical रहेगी ठीक है और Francis Turbine में हमने पढ़ी थी हमने कोई adjustable veins की बारे में तो कहीं बात नहीं की थी थी न लेकिन यहां की जो veins है adjustable है अच्छा number of veins भी यहां पर ज़्यादा होती है Francis Turbine में यहां पर कम होती है चार से चे के बीच में होती है ठीक है और जो हमने head की बात की थी head इसके लिए low होता है specific speed भी जादा ठीक है और एक और बात actually में governing mechanism हमें लगा के रखना होता है क्योंकि according to load यहां पर भी हम governor यूज़ करते हैं ठीक है वो बहुत आगे की चीज़ है लेकिन मैं आपको बताते हैं जैसे कि यहां पर governing mechanism हमें heavy लगा के रखना पड़ता है क्योंकि हमें यू की value fix रखके रखनी है ठीक है तो according to load हमें जो specific speed है या जो इसका q की value है उसको क्या रखना होता है constant रखना होता है ठीक है तो उसके लिए हमें governing mechanism यूज़ करना पड़ता है यहां इसके लिए capital turbine के लिए heavy रखना पड़ता है उसके लिए Francis turbine के लिए normal बहुत important यह थे discussion क्योंकि Francis turbine और capital turbine के लिए इंवर्स्टी में ही आ जाता है ES में भी past number में कई बार यह question आया है एक number में question आपका gate में भी इन में से कुछ भी बन सकता है Francis turbine का head low होता है या high होता है यह सब चीज आपको पता होनी चाहिए basic basic चीज है हमने पड़ी है और ES में एक बार question आया है कि जो blades होती है किस की बनी होती है stainless steel की बनी होती है for capital turbine capital turbine के लिए direct question मेरे को याद आ रहे है वो मैं बताए जा रहा हूं आपको important चीज है तो इस lecture में बस इतना ही next lecture में हम ES में आया हूँ पांच नंबर का 15 नंबर का question करेंगे 15 नंबर का question आया था इस same concept पे जो भी हमने Francis turbine के उपर पढ़ा था कैसे velocity triangle बनेंगे क्या अलग-अलग values निकालनी है वो हम next lecture में देखेंगे lecture सुनने के लिए धन्यवाद